हेलो गाइस, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप UPSTOX का डीमेट अकाउंट कैसे सक्सेसफुली क्लोज कर सकते हो। आपको किसी भी ब्रांच पर जाने की जरूरत नहीं है, आप ऑनलाइन इस प्रोसेस को कर सकते हो। आपका जो UPSTOX का डीमेट अकाउंट है वो आपका परमानेंटली क्लोज होगा, वो यानी कि हमेशा के लिए क्लोज हो जाएगा। और जब भी आप इसे दोबारा ओपन करने चाहेंगे तो आप एक एज अ न्यू, जैसे कि न्यू में ओपन होता है, आपको सेम प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा। सो फ्रेंड, अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो आपको ये भी पता चलेगा कि आपको CDSL की तरफ से क्या-क्या मेल आएंगे, जिससे कि आपका ये कंफर्म हो जाए कि आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली क्लोज हो चुका है। और फ्रेंड, आपको कैसे आप क्रॉस वेरिफिकेशन करेंगे कि आपका जो डीमेट अकाउंट है, जो आपने रिक्वेस्ट दिया है, वो क्लोज हुआ है कि नहीं, सारा चीज़ इसी वीडियो में आपको कंप्लीट मिलेगा। तो फ्रेंड, वीडियो को स्किप नहीं करना है, पूरा वीडियो को ध्यान से देखना है, तभी आपको सारी चीज़ें पता होंगी। उससे पहले आपको दो चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता देते हैं कि अगर आपके पास कोई होल्डिंग्स है तो आप उसे क्लियर कर लीजिए, यानी कि उसे सेल कर लीजिए। अगर आपको होल्डिंग्स क्लियर करने नहीं आता है तो आपको लिए मैंने डिटेल में वीडियो बना दिया है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा कि होल्डिंग्स वाले शेयर को कैसे सेल करते हैं। उस वीडियो को देखने के बाद ही आप इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि जब तक आपका होल्डिंग वाला शेयर सेल नहीं होगा तब तक आप अपना डीमेट अकाउंट क्लोज नहीं कर सकते हो। अगर आपके फंड में कोई पैसा है तो वो आपके जो रजिस्टर्ड बैंक होगा उसी में आपका चला जाएगा, उसको आपको विड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो चलते हैं वीडियो की तरफ और बताते हैं कि आपको UPSTOX का डीमेट अकाउंट कैसे क्लोज करना है।
सो गाइस, प्ले स्टोर से न्यू वाली एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ओपन करिएगा। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर अपना UPSTOX का रजिस्टर मोबाइल नंबर एंटर करना है और उसके बाद ओटीपी वेरीफाई करना है। ठीक है, ओटीपी आपके मेल और मोबाइल नंबर दोनों पर जाएगी, तो वहाँ से ओटीपी देखकर आप यहाँ पर ओटीपी एंटर कर देंगे। ओटीपी एंटर करने के बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको 6 डिजिट का पिन डालना होगा। तो अगर आपने ऑलरेडी क्रिएट कर रहा होगा तो डालेंगे, नहीं तो फॉरगेट पासवर्ड करके फिर से क्रिएट कर लेंगे। ठीक है, यहाँ पर आप अपना पैन कार्ड डालेंगे, ओटीपी वेरीफाई करके फिर से अपना पिन क्रिएट कर लेंगे। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, उसके बाद सेटअप पर क्लिक करेंगे या फिर स्किप फॉर now दोनों पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले अपना ट्रेड में जाकर अपना होल्डिंग दिखा देता हूँ कि यहाँ पर कोई भी होल्डिंग्स नहीं है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको अकाउंट अपना क्लियर कर लेना है और वीडियो भी मैंने बना दिया है। ठीक है, उसके बाद अकाउंट पर आना है। अकाउंट पर आने के बाद ये जो पैसा है ये आपके बैंक अकाउंट में चला जाएगा, तो इसकी कोई टेंशन मत लीजिएगा आप, आपको अकाउंट वाले ऑप्शन पर आ जाना है। ठीक है, और ये जो पैसा ये आपके रजिस्टर्ड बैंक अकाउंट में जाएगा, जो भी आपका डीमेट में लिंक हो जाएगा। उसके बाद आपको अकाउंट पर आना है, प्रोफाइल वाले पर क्लिक करना है और प्रोफाइल वाले पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। और गाइज़ यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली बात है कि थोड़ा आप वेट करेंगे तो नीचे एक ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे क्लिक करेंगे अकाउंट क्लोजन पर क्लिक करेंगे और फिर क्लोज अकाउंट पर क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर और ईमेल पर एक लिंक जाएगा, उस पर क्लिक करेंगे तो उस क्लिक पर, उस लिंक पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आता है, ठीक है। और उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आप समझ लीजिए, बहुत ही सिंपल स्टेप है गाइस। यहाँ पर आप ऊपर आपको अपना नाम दिख जाएगा, उसके बाद यूसीसी आईडी दिख जाएगी, पैन कार्ड नंबर दिख जाएगा। और मैंने दो चीज़ पहले ही बताया है कि आपके पास कोई भी होल्डिंग नहीं होना चाहिए और दूसरा your account balance is clear, आपके पास कोई भी पैसा बाकी नहीं होना चाहिए, ठीक है, UPSTOX का चार्जेस जैसा। तो ये दोनों क्लियर कर लीजिएगा। उसके बाद सेलेक्ट रीजन पे आप क्लिक करेंगे और एक रीजन जब से सेलेक्ट नहीं करेंगे आपको क्लोज का ऑप्शन ही नहीं मिलेगा, तो इसलिए आपको एक रीजन क्लिक मतलब सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो no time to focus on trading, ये वाला ऑप्शन आपके लिए बेस्ट रहेगा। इस पर अकाउंट Demate account Close हो जा रहा है, ठीक है। उसके बाद आपको क्लोज अकाउंट पर क्लिक कर देना है। ये यहाँ नीचे की साइड में जो क्लोज अकाउंट दिख रहा है आपको इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। ध्यान से देखिएगा फ्रेंड, कोई भी स्टेप अगर समझ में नहीं आता तो दोबारा देख लीजिएगा। जैसे ही आप क्लोज अकाउंट पर क्लिक करेंगे तो आपको एक पॉपअप नोटिफिकेशन शो होगा कि आ, मतलब जो डीमेट अकाउंट है वो सात से आठ दिन के बाद क्लोज हो जाएगा, ठीक है। कुछ इस तरीके का seven to eight working days. तो वर्किंग डे में सैटरडे और संडे काउंट नहीं होता है, तो आपको वेट करना है, ठीक है। उसके बाद सात से आठ दिन तक वेट करने के बाद आपका जो डीमेट अकाउंट है वो क्लोज हो जाएगा और आपके पास एक मेल आएगी। वो मेल क्या आएगी चलिए हम आपको दिखाते हैं। सो गाइस, आप अपने मेल आईडी ओपन करेंगे और यहाँ पर सर्च करेंगे सी डी एस एल, तो आपको सी डी एस एल से जो मेल मिलेगा उसमें आपको दो तीन मेल रहेंगे, लेकिन आपको इस वाले मेल को फॉलो करना है। यहाँ पर देखिए ये मेल जो है कि मुझे आ चुका है, सर्विसेज नाम से आएगा और इसको जब आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, सॉरी यहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा। और ये जो मेल है गाइस ये आपको सी डी एस एल की तरफ से आएगा, services at the rate C D S L India dot com, ठीक है। और आपको यहाँ पर सारा कुछ मिल जाएगा, आपका नाम मिल जाएगा, आपका डीमेट अकाउंट नंबर मिल जाएगा, आपकी पेटेंट कंपनी यानी कि UPSTOX की patent company R K S B security India private limited है वो भी दिख जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये देखना है कि जो आपकी ओल्ड वैल्यू है और जो आपकी न्यू वैल्यू है दोनों आपका क्लोज होना चाहिए। यहाँ पर अगर क्लोज क्लोज है तो आपका डीमेट अकाउंट क्लोज हो जाएगा, ठीक है। तो और ये जो रिक्वेस्ट मतलब ये जो मेल है वो आपको सात से आठ दिन यानी कि सात आठ दिन तक आ जाती है और वो सात आठ दिन आपका वर्किंग डे होना चाहिए। इसमें वर्किंग डे में सैटरडे और संडे काउंट नहीं होता है और कोई स्पेशल अगर वैकेशन रहता है तब पर भी वो काउंट नहीं होता है। तो आपको लगभग दस से बारह दिन का वेट करना होगा इस मेल के लिए, ठीक है। जब ये मेल आपका आ जाए तो आप समझ लीजिए कि आपका डीमेट अकाउंट सक्सेसफुली क्लोज हो चुका है।
बाकी फ्रेंड आपका जिस दिन अकाउंट क्लोज हो जाएगा उस दिन से एक साल तक आप में मेल्स आते रहेंगे UPSTOX की तरह, जैसे मेल आ रहे हैं वो आते रहेंगे, ठीक है। तो एक साल तक का आपको मेल आएगा, उसका आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है। उसके बाद उससे कोई भी ऐसा मतलब घबराने जैसा बात नहीं है, वो जो मेल है वो बस एज अ फॉर्मेलिटी के थ्रू आते रहते हैं।
सो फ्रेंड I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर कोई भी स्टेप आपको नहीं समझ में आया तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरे लिंक से UPSTOX ज्वाइन करते हैं तो आपको मेरी तरफ से हंड्रेड रुपीज़ का कमीशन दिया जाता है गाइस। अगर आप मेरे लिंक से icici direct का डीमेट अकाउंट ज्वाइन करते हैं तो आपको मेरी तरफ से डेढ़ सौ रुपये कमीशन दिया जाता है। अगर आप Angel One में अपना डीमेट अकाउंट ओपन करते हैं मेरे लिंक से तो आपको मेरी तरफ से डेढ़ सौ रुपये कमीशन दिया जाता है। बाकी और तरह की अर्निंग वीडियो देखने के लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर हम आप, आप हमारे चैनल पर विजिट भी कर सकते हैं। हमारी जो वीडियो होती है वो hundred percent real and trusted video होती है, जो कि आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि पैसे अर्न करवाती ही है, और सारा प्रोसेस रेफर एंड अर्न का होता है। तो फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।